Friends, welcome to the home classes. Students, आज इस वीडियो में हम लोग जो है दो तीन टॉपिक्स ले रहे हैं। जैसे फर्स्ट वन है हमारे पास electric potential energy. सेकंड हम लोग लेंगे students electric potential energy of the two, uh, system of two point charges. And third one हम बात करेंगे electric potential energy of a dipole placed in electric field, that is uniform electric field. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम बात करते हैं electric potential energy की बात करते हैं। अब इसको समझने के लिए थोड़ी सी बात हम मैकेनिक्स की तरफ चलते हैं। मैकेनिक्स में हम बात करते हैं, मान लेते हैं कोई बॉडी है, इसको मैं लिफ्ट कर रहा हूं, ऊपर जा रही है, ऊपर लिफ्ट कर रहा हूं, तो ड्यू टू इट्स पोजीशन, इसकी पोजीशन के कारण जो इसके अंदर एनर्जी आई, that energy is termed potential energy. Similarly electric potential energy की बात हम जब करते हैं, so it is the energy possessed by the system of the charges due to their position. It is the energy possessed by the system of the point charges due to the, their position. Clear? थोड़ा और आगे की बात करें अगर हम लोग इसमें एक डेफिनेशन मेन जो लेते हैं, हम इसको लिफ्ट कर रहे थे, ऊपर ले जा रहे थे, ऊपर ले जा रहे थे, हमने कहा कि ड्यू टू इट्स पोजीशन जो एनर्जी स्टोर होगी that is the potential energy. तो वो किसके इक्वल होगी potential energy? That is equal to the amount of work done. इस पॉइंट तक लाने के लिए जो अमाउंट ऑफ वर्क डन आपने किया वही वर्क डन स्टोर होता है इसके अंदर in the form of energy, that is called potential energy. Similarly electric potential energy may be defined, may also be defined as what? It is the energy possessed, या we can say electric potential energy of the system of the point charges may be defined as the total amount of work done, as a total amount of the work done in bringing the different charges to the certain point from infinity. Clear? अब नेक्स्ट जो पॉइंट हमारे पास आता है इस, इस डिस्कशन में, यहाँ पे वर्ड यूज किया हमने सिस्टम। क्लियर? तो सिस्टम का मीनिंग यहाँ पे क्या रहा, जैसे दो charges हैं, तीन charges हैं, तो वो एक सिस्टम को कंप्राइज करती हैं। मान लेते हैं दो पॉइंट charges हम की, उनकी बात कर रहे हैं तो वो एक सिस्टम को कंप्राइज कर रहे हैं, या तीन पॉइंट charges हैं तो वो एक सिस्टम को कंप्राइज कर रहे हैं हम लोग। अब हम बात कर रहे हैं क्या चीज कि electric potential energy जो है in case of system of two point charges, उस केस में रिलेशन जो है वो ड्राइव करेंगे। Electric potential energy in case of system comprising या consisting of two point charges. Students, electric potential energy of a system of two point charges, clear? So मान लेते हैं कि ये दो पॉइंट charges हमारे पास हैं कहीं पर एक सिस्टम में, Q1 और क्या है Q2 है। इनको हमने ये मान लेते हैं इनिशियली जो है वो किस पर है, इन्फिनिटी पर है, और इनको कहीं पे हमने एक जगह पे लाना है, किसी पॉइंट तक लाना है। तो मान लेते हैं इन charges को हमने इस पूरे सिस्टम में लाना है। तो पहले सपोज करते हैं कि Q1 charge जो है उसको लाना है कहां पे, ए पॉइंट पे। तो मान लेते हैं Q1 charge जो है इसको उठा के हम कहां लाए, ए पॉइंट तक लाए।
ठीक है, अब हम लोगों को फाइंड करना है electric potential energy, इन दोनों charges को इस सिस्टम में लाने में टोटल जो electric potential energy कितनी आई, और उसको फाइंड करने के लिए हमें क्या फाइंड करना है, total amount of work done. Clear? So पहले हम बात करते हैं कि Q1 charge जो है जब ए पॉइंट पे लाया आपने तो total amount of work done कितना हुआ। क्लियर? सो उसके लिए देख लेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो होता है वो work done divide by charge होता है, therefore work done is equal to कितना होता है, चार्ज इनटू पोटेंशियल। तो ये वर्क डन की जो है डेफिनेशन निकल के आती है। लेकिन जब Q1 charge हमने इस पॉइंट से ए पॉइंट तक लाया तो इस पॉइंट पे ऑलरेडी कोई चार्ज इस एरिया में कोई ऑलरेडी कोई चार्ज नहीं था, चार्ज नहीं था, इसका मतलब इस ए पॉइंट पर पोटेंशियल या इसके अराउंड में जो पोटेंशियल वगैरह था वो कितना था, जीरो। क्लियर? इसका मतलब जब Q1 charge अपने ए पॉइंट पे लाया तो हमारा जो अमाउंट ऑफ वर्क डन हमने किया वो कितना हुआ, जीरो हुआ। तो W1 तो हमारा जीरो हो गया, लेकिन अब यहां पे चार्ज हो गया। Let us suppose कि अब Q2 charge जो है उसको किसी एक इसके साथ में कौन से पॉइंट पे लाना है, बी पॉइंट पे लाना है, और ये जो बी पॉइंट है ये इसकी फील्ड में आ रहा है, Q1 charge की कहां पे आ रहा है, फील्ड में आ रहा है। क्लियर? अब Q2 charge को आप आपने कहां लाना है, B2 point पे लाना है, बट B2 point जो है अब Q1 charge की फील्ड में आ गया है तो वर्क डन जीरो तो होगा नहीं। लेकिन पहले हम देखते हैं कि इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा due to the charge Q1। तो electric potential at the point B due to the charge Q1 कैसा रिलेशन आएगा, V1 is equal to one upon four pi epsilon naught Q one upon R one two. मान लेते हैं इनके बीच का डिस्टेंस हम सपोज करते हैं आर वन टू। क्लियर? ये तो रिलेशन हमने पहले भी डिस्कस किया है। नाउ मान लेते हैं कि अब आपने Q2 charge जो है वो यहां से कहां पे लाया, बी पॉइंट पे लाया। क्लियर जी? सो अब हम कैलकुलेट करेंगे Q2 charge को आप बी पॉइंट तक लाने में वर्क डन जो है वो किसके इक्वल होगा। सो W2 जो होगा, अभी पढ़ा हमने वर्क डन जो है वो किसके इक्वल होता है, charge into potential. So W2 is equal to Q2 charge into potential at the point B and that is equal to V1। So Q2 ये कितना आएगा, V1 कितना था हमारे पास, one upon four pi epsilon naught Q one upon R one two, और साथ में ये क्या आया Q2। तो ये जो वर्क डन हमने किया ना, क्लियर क्लियर, क्योंकि टोटल वर्क डन निकालना पड़ेगा आपको, और टोटल वर्क डन पहले वाले वर्क डन तो जीरो ही था, तो इसका मतलब टोटल वर्क डन आपका यही आया, और यही जो total amount of the work done है in bringing the charges Q1 and Q2 to a particular location, the total amount of the work done is stored in the system in the form of electric potential energy. So U, that is electric potential energy, is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught Q1 Q2 upon कितना हुआ R12. Clear? इस रिलेशन को अब हम लोग आगे फर्दर बड़े एक इंपॉर्टेंट पर्पस के लिए यूज भी कर सकते हैं।
स्टूडेंट्स, अभी हम जो रिलेशन ड्राइव करके आए वो रिलेशन आप बोर्ड पे देख रहे हैं, potential energy, electric potential energy का रिलेशन था U is equal to one by point four pi epsilon naught Q one Q two upon R, that is distance. ये रिलेशन हमें बड़ी हेल्प करता है एक कंसेप्ट आता है कि like charges repel and unlike charges attract. उस पॉइंट को समझने के लिए इस रिलेशन की हेल्प ले सकते हैं हम लोग कुछ हद तक। क्लियर? कैसे आप लोग डिस्कस करेंगे उसके लिए पहले दो बातें आप लोग पकड़ में ले लें, ठीक है। पहली तो एक मैथमेटिकल पॉइंट है, फर्स्ट जो पॉइंट है वो मैथमेटिकल पॉइंट है। मैं कहता हूं 5 और 7 दोनों में से बड़ा कौन सा है? नेचुरली 7, क्लियर? क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू जब हम लेते हैं नंबर लाइन पे, पॉजिटिव इंटीजर्स की जब बात करते हैं तो जितना वो बड़ा इंटीजर होता है उतनी उसकी वैल्यू क्या होती है, बड़ी होती है। अब मैं पूछता हूं नेगेटिव 2 और नेगेटिव 5 दोनों में से बड़ा कौन सा है और छोटा कौन सा है? तो नेगेटिव नंबर लाइन आपको पता होगा मैथमेटिक्स में, माइन नेगेटिव 2 जो है वो ग्रेटर है और नेगेटिव 5 जो है वो छोटा है। सो नेगेटिव में जब टर्म आती हैं तो जितनी बड़ी टर्म होती है उतनी वैल्यू उसकी क्या होती है, छोटी होती है। ये तो होगी पहली बात। दूसरी बात हम लोग ध्यान रखेंगे कि नेचर के अंदर सिस्टम जो है, नेचर का जो सिस्टम है उसमें किस सिस्टम का आप स्टेबल कहते हैं? स्टेबल कौन सा होता है? जिसके पास मिनिमम एनर्जी होती है, यही रहता है ना, जिसके पास मिनिमम एनर्जी है उसको हम बोलते हैं कि वो कौन सा सिस्टम है, स्टेबल सिस्टम है। अब स्टूडेंट्स हम लोग इस तरफ चलते हैं। अब लोग देख रहे हैं U is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. Q one और Q2 की बात करेंगे हम लोग। मान लेते हैं वो charges हमारे लाइक charges हैं, दोनों पॉजिटिव charges हैं। जब दोनों पॉजिटिव हैं, क्लियर, तो U हमारा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, क्लियर, और U positive आएगा और डिनोमिनेटर उस केस में क्या होना चाहिए, डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए, सो दैट आपका U जो आए वो क्या आए, मिनिमम आए, क्लियर। इसलिए जब positive positive charges Q1 Q2 दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव charges आपके पास आएंगे तो डिनोमिनेटर में जो R है उसको मैक्सिमम होना पड़ेगा, उसको क्या होना पड़ेगा, मैक्सिमम होना पड़ेगा, दूर होना पड़ेगा। और डिस्टेंस जितना ज्यादा होगा U की वैल्यू उतनी क्या होगी, कम होगी। इसलिए जब दो पॉजिटिव चार्ज अपने साथ में लाए अपने सिस्टम को स्टेबल करने के लिए, उनके बीच का डिस्टेंस वो क्या करेंगे, मैक्सिमम करने की कोशिश करेंगे, मैक्सिमम करने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से उनके बीच में क्या आएगी, रिपल्शन आएगी, जिसकी वजह से डिस्टेंस बढ़ेगा। डिस्टेंस बढ़ेगा मतलब रिलेशन के हिसाब से आर बढ़ेगा, और आर बढ़ेगा तो यू की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, और यू की वैल्यू कम होने का मतलब potential energy कम हो रही है, और potential energy कम होने का मतलब सिस्टम जो है वो क्या हो रहा है, स्टेबल हो रहा है। अब मान लेते हैं दो charges जो है, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, क्लियर। अब जब एक पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज है तो और अब कैलकुलेशन जब होगी तो यू जो आएगा वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, क्लियर। जब नेगेटिव आएगा उस टाइम हमारा डिनोमिनेटर आर जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, क्लियर। मिनिमम होगा उस टाइम यू की वैल्यू जो आएगी वो मैक्सिमम आएगी, वो, वो मैक्सिमम जो होगा वो नेगेटिव में होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, वो U की वैल्यू नेगेटिव आएगी, जिसकी वजह से वैल्यू जो है वो क्या हुई, मिनिमम होगी, और वो मिनिमम होगी तो स्टेबिलिटी आएगी। क्लियर? इसीलिए जब दो अनलाइक charges है, एक पॉजिटिव नेगेटिव है, उनके बीच का डिस्टेंस क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। वो मिनिमम अपने आप को लाने के लिए क्या करते हैं, अट्रैक्शन करते हैं। क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग जो डिस्कस करते हैं that is the electric potential energy of a dipole placed in uniform electric field.
So अब आपके पास आ रहा है electric potential energy of a dipole in uniform electric field. Clear? तो स्टूडेंट्स ये जो फिगर आ रही है ये फिगर जानी पहचानी है।
Electric field है, ये ए बी dipole है consisting of the charges Q और कौन सा नेगेटिव क्यू। ये जानी पहचानी चीज है हमारे पास क्योंकि ये फिगर हम लोगों ने पहले भी बात करी थी, ठीक है। लेकिन अब इस केस में हम बात करते हैं, पहले तो हमने, आपको याद होगा, हमने फर्स्ट वीडियो में अपनी निकाला था कि एफ पॉजिटिव फोर्स, ये electric field है, ए बी dipole है, यहां से आउटवर्ड फोर्स लग रही है, यहां से इस तरफ, तो एफ पॉजिटिव की वैल्यू कितनी आएगी, Q into E, F negative की वैल्यू कितनी आएगी, नेगेटिव क्यू इंटू ई। तो नेट फोर्स जो इस dipole पे लगती थी वो कितनी लग रही थी, जीरो है। क्लियर? ये रिलेशन हमने पहले ड्राइव किए हैं पहली वीडियोस में, जिस किसी ने नहीं देखी है तो वो देख सकता है पहली वीडियोस। सो नेट फोर्स इस केस में dipole को जब प्लेस करते हैं uniform electric field में तो कितनी रखती है, जीरो। और जो इसमें रोटेशनल इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, जो टार्क प्रोड्यूस होता है, उसका रिलेशन मैंने पढ़ा था कितना था, पीई साइन थीटा। क्लियर? अब एक चीज देखेंगे आज हम करने क्या जा रहे हैं। ये मान लेते हैं dipole था, क्लियर, जो टार्क इस पे लग रहा है वो इस डायरेक्शन में लग रहा है, वो इसको इधर रोटेट कर रहा है, इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। क्लियर? और हमने क्या करना है, जिस डायरेक्शन में ये रोटेट कर रहा था इसकी अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करवाना है इसको। क्लियर? जब आप अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करवाएंगे तो नेचुरली बात है कि आपको वर्क डन करना पड़ेगा। जितना वर्क डन करोगे वही वर्क डन इस dipole के अंदर स्टोर होगा in the form of electric potential energy. उसी का रिलेशन हम लोग क्या कर रहे हैं, ड्राइव करने जा रहे हैं। क्लियर? सो मान लेते हैं कि इस dipole को, इस एबी dipole को थोड़ा सा एंगल हमने क्या किया, पहले हम small amount of work done निकालेंगे, तो स्मॉल एंगल हमने क्या किया, इसको थोड़ा सा रोटेट किया। कितना एंगल से रोटेट किया मान लेते हैं डी थीटा एंगल से रोटेट किया। तो नेचुरली बात है कि वर्क डन कितना होगा, so work done is equal to कितना हो जाएगा, dW, small amount of the work done is equal to against the torque काम कर रहे हैं आप लोग, ठीक है, against the torque. So dW work done is equal to torque into the small angle जितना आपने मूव किया। नो टोटल जो है, अब मान लेते हैं कि इनिशियली वो एंगल जो है वो कितना था, थीटा वन था, आपने उसको रोटेट करके कितने एंगल पे लाया, थीटा टू एंगल पे लाया। So total amount of the work done, ठीक है, पहले वो एंगल जो थीटा वन था मान लेते हैं, अब अपने उसको रोटेट किया तो कितना एंगल आया, थीटा टू एंगल आया। सो टोटल वर्क डन जो आया वो कितना, कैसे निकलेंगे, इसको आप इंटीग्रेट करोगे विद इन लिमिट्स, ठीक है। So integration of dW is equal to integration of
टाक, टाक किसके इक्वल है, P E sine theta, P E sine theta into ये वाला D theta from theta one से कितना, थीटा टू। अब आपको पता है कि इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, डब्ल्यू डी डब्ल्यू की integration W is equal to P E common ले लिया आपने, आउटसाइड ले लिया, clear, and it is sine theta अंदर बच रहा है, D theta from theta one से कितना, थीटा टू। अब साइन थीटा की इंटीग्रेशन कितनी होती है, माइनस कॉस थीटा, क्लियर, और upper limit minus lower limit का कंसेप्ट आपने बड़ी बार पढ़ा होगा, इसलिए यहाँ पे जो वर्क डन बन रहा है हमारा D W, W is equal to sine theta की इंटीग्रेशन कितना आएगा, माइनस कॉस थीटा, तो माइनस आपने आउट से ले लिया, P E into upper limit minus lower limit कर रहे हैं, cos of theta two minus cos of theta one, clear. So मान लेते हैं अब ये याद रखना, अगर आपको थीटा वन और थीटा टू ये एंगल्स दिए हैं कि पहले dipole इतनी डिग्री पे था, अब इतनी डिग्री पे लिया, तो उस टाइम उसका potential energy या वर्क डन कैलकुलेट करो, तो ये रिलेशन यूज कर सकते हैं। बट जनरल रिलेशन जो बनता है, अगर पर्टिकुलर एंगल की बात करें हम लोग, कि इफ इनिशियली थीटा वन मान लेते हैं कितनी डिग्री का था, 90 डिग्री का था, ठीक है, वो परपेंडिकुलर के केस में था, ऐसे करके परपेंडिकुलर में था, और थीटा टू एक अननोन एंगल है, ठीक है, जिसपे आपने चेंज किया, तो पहले ऐसा था मान लेते हैं dipole, क्लियर, आपने उसको चेंज करके इधर लाया, कितना एंगल लाया, कितने एंगल पे ले गए, तो वो मान लेते हैं कितना एंगल है हमारा, थीटा टू एंगल है। उस केस में सो, ये चीज आ जाएगी हमारे पास W is equal to minus P E into cos of theta two, जिसको आपने थीटा के इक्वल सपोज किया, cos of theta minus cos of theta one, जो हम इनिशियली कितना सपोज कर रहे हैं, 90 सपोज कर रहे हैं, clear, and that is equal to W is equal to कितना आ जाएगा, minus P E cos of theta, because cos 90 जो है वो कितना हो जाएगा आपके पास, कितना हो जाएगा कॉस 90, 1 हो जाएगा, और सॉरी 0 हो जाएगा, तो ये तो 0 वाली टर्म आ गई पूरी, so minus P E cos theta, तो स्केलर फॉर्म में, और यही जो वर्क डन रहेगा रोटेट करने में ये स्टोर होगा U, that is the electric potential energy minus P E cos of theta, और अगर आप वेक्टर, वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं इसको आप लोग, तो ये चूंकि डॉट प्रोडक्ट बनेगा तो माइनस पी डॉट क्या बनेगा, ई बनेगा। अब इसमें दो तीन स्पेशल केसेस बन सकते हैं हमारे पास, कि मान लेते हैं हमारे पास इनिशियली थीटा जो है वो कितना है, थीटा जो है वो कितना ले रहे हैं आप लोग यहाँ पे, इसके में थीटा जीरो डिग्री है, थीटा जीरो डिग्री हुआ तो कॉस जीरो डिग्री का कितना वैल्यू होता है वन, तो यू जो आएगा आपके पास कितना आ जाएगा आपके पास minus P of E, negative of P E आ जाएगा। इस केस में जो एनर्जी होगी वो क्या होगी, मिनिमम होगी, क्लियर, और उस टाइम हम बात करेंगे कि किसकी है वो, स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन आएगी। अगर थीटा 90 डिग्री का है तो उस टाइम यू जो है वो कितना हो जाएगा जीरो, बिकॉज कॉस 90 कितना होता है जीरो होता है। उस टाइम जो है वो कौन सी कंडीशन होगी, न्यूट्रल इक्विलिब्रियम की केस होगी। And if theta is equal to कितना है 180, क्लियर, आपने जो फाइनल इसको रोटेट करके ले गए वो बड़े दूर मतलब अपोजिट डायरेक्शन में लेके गए उस केस में, और कॉस 180 की वैल्यू कितनी होती है नेगेटिव 1 होती है, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव होके यू कितना आएगा पॉजिटिव। ये एनर्जी जो है ये कौन सी एनर्जी है, मैक्सिमम एनर्जी है, और इस टाइम जो है हमारे पास कौन सी कंडीशन आएगी, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन आएगी।